गूगल एकाउंट कैसे बनाएं अगर आप अपने मोबाइल से गूगल का नया एकाउंट बना रहे हो तो इसके लिए आपको आपके मोबाइल के सेटिंस में आजाना है सेटिंस में आप जैसे ही आओ गया आपको नीचे आजाना है लास्ट में last में आपको accounts का option मिल जाता है इससे आप अपना Google का नया account बना सकते हो जैसे ही आप accounts को open करोगे आपके सामने इस तरह के से आ जाएगा आपको यहां last में आ जाना है last में आपको add account का option मिल जाएगा जैसे ही आप add account को open करोगे आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा यहां आपको Google को select करना है Google का आप अगर account बना रहे हो तो यहां आपको Google को select करना है जैसे ही आप Google को select करोगे आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा checking info अब यहां से आप अपना नया Google का अकाउंट बना सकते हो अब यहां आपको Create Account पर क्लिक करना है और इन दोनों में से कोई एक को चुछ करना है इसके बाद आपके समने इस तरीके से आजाएगा Create a Google Account अब यहां आपका नाम देना होगा जिस भी नाम से आप अपना Google अकाउंट बनाना चाहते हो चले हम अपना नाम यहां डाल देते हैं आप भी अपना नाम यहां डाल देजीगा इसके बाद आपको नीचे Next पर क्लिक करना है जैसे ही आप Next पर क्लिक करेंगे आपको Basic Information पुछा जाएगा जैसे की Date of Bart आपको यहां Day पर Select करना है अपना बड़े डेट यहां डाल देना है इसके बाद Month को Select करना है और Month डाल देना है इसके बाद Year को Select करना है और Year डाल देना है अब यहां पर आपको थोड़ा नीचे Gender का Option मिल जाता है Gender पर क्लिक करके आप mail हो या female हो यह आपको select करना है साड़ा information देने के बाद आपको next पे click करना है जैसे ही आप next पे click करेंगे आपके सामने इस तरीके से एक नया page आ जाएगा Choose your Gmail address अब दोस्तों नीचे आपको दो Gmail ID मिल जाता है select करने के लिए select करने के लिए सिफ आपको इसके उपर click करना है अगर इन दोनों में से कोई भी आपको पसंद ना आए आप नीचे create option पे जाके अपना मनपसंद ID बना सकते है मुझे यह वाला पसंद आ गया इसलिए मैं इसको select कर रहा हूँ इसके बाद आपको नीचे जाके next option पे click करना है next option पे जैसे ही आप click करोगे आपको password मांगा जाएगा आपको यहाँ एक strong password दे देना है दोस्तो मैंने यहाँ आपना password दे दिया आप भी आपना strong password यहाँ दे देना इसके बाद आपको नीचे जाना है नीचे जाके आपको नेश्ट पे क्लिक करना है नेश्ट पे आप जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा अगर आप अपना mobile नमर यहां देना चाते हो तो आपको नीचे जाना होगा नीचे last में आपको yes पे क्लिक करना है अगर नहीं देना चाते हो तो यहाँ पे skip करना है मैं यहाँ पे skip कर रहा हूँ इसके बाद आपके समने फीर एक नया पेज आ जाएगा review your account तो जैसे दोस्तों आप देख सकते यहाँ मेरा नाम और मेरा जीमेल आईडी बनके डेडी हो चुका है अब यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे आना है जैसे ही आप नेश्ट करेंगे आपके समने और एक पेज आ जाएगा privacy and terms आप आपको नीचे चले जाना है एकदम last में last में आपको जाके आई एक डिपर क्लिक करना है जैसे ही आप आई एक डिपर क्लिक करोगे अब आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा Google Services इसका मतलब आपका Google एकटाउंट बनके डेडी हो चुका है जैसे ही हम Google पे जाएंगे आप देख सकते हो मेरा एकटाउंट बनके डेडी हो चुका है इसी तरीके से दोस्तों आप भी अपना नया Google एकटाउंट बना सकते हो अगर आप भी अपना नया Google एकटाउंट बना चुके हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं आगले वीडियो में